सुधानचु जी आपके साथ शुरू करना चाहते हैं, सरकार की जम्मेदारी है ना संसत चले, संसत में बहस हो, वेपक्ष कह रहा है कि आप लोग भाग रहे हैं इन मुद्दों से और यह आरों भी कि राहूल गांधी आप लोगों के सपनों में आते हैं, इसलिए आप लोग सपने में कौन डर के मारे दिखाई पड़ता होगा है तो खुद समझा जा सकता है, राहूल गांधी जी की अपनी पार्टी, अपने परिवार और जिस संसदिये छेत्र को वो अपनी जागीर समस्ते थे, वहां से वो चुनाव हार गए और उसके बाद, मैं यह मानता हूं कि राहूल गांधी जी के राजनेतिक बुद्ध कोशन पर चाहें जितने प्रशन उठाए जाएं पर एक मामले में तो उन्होंने बड़ा बुद्ध्यमत्ता का निड़ने दिया था, 2019 में वाइनार से चुनाव लड़ने का निड़ने, जिसकी वज़े से आज वो संसद में है अंग्रेशी में कमिंग इवेंट्स कास्टेर शेडोस बिफोर, यानि आने वाले समय के लक्षन पहले दिख जाते हैं, जब संसद सत्र शुरू नहीं हुगा तो सबसे पहले क्या मुद्धा बनाया गया, असंसदी ये शब्दों को लेके, जो 1954 से चले आ रहे हैं, 2010 से अप तीन काम है कि धारा 144 लगती है, संसद भावन के अंदर किसी प्रकार का धर्ना प्रदर्शन नहीं कर सकते हैं, ये एक सामाने नोटिस हर सथ से बने, अब उसको साब पहली बार किया जा रहा है, और याद करिए, डिसक्रशन से भागने की बात, किसान आंदोलन था, जब हम कह रहे थे, डिसक्रशन करिये, तो इन लोगों ने इसलिए सत नहीं चलने दिया, इनोंने का कोई डिसक्रशन नहीं होगा, सीधे वापस लीजिए, कोई चर्चा की आवशक्ता नहीं सीधे वापस लीजिए, जब प्रधान मंत्री ने घोशना की, और संसद में सीधे वाप वापस लो जब वो सीधे वापस लेने लगे तो आप इसलिए इंस्टॉल करने लगे कि चर्चा क्यों नहीं हो रही है ये कहीं ने कहीं इनके स्वाभाविक नैसरगी चरित्र को दर्शाता है इसलिए देश की जंता भली बात ही देख चुकि एक सत्र शुरू होने से पहले ही उसे गिरा दीजिए ताकि कोई भी न पीपाए तो आज देश की जंता को स्वस्त परिचर्चा से वंचित रखने के लिए क्या कॉंग्रेस पार्टी खुद पानी नहीं पीपाए तो दूसरे को भी नहीं पीने देश का दिया जाए पानी सवाल यह है कि ऐसे मुद्दों प उठाकर क्या डिरेल कर रहे हैं आप लोग संसद में काम नहीं होने दे रहे हम दिखा रहे हैं कितने बिल निकालने हैं सुदान्चु जी की पार्टी को सरकार अजन्या जी सावन का महिना और महंगाई डराए जोर और सुदान्चु जी से बोलिये सावन के महिने में फास्टिंग तो रखते होंगे कसम खाके बोलिये यह पांच परसंड का जो जी एस्टी है दहीं चाच में गेहूं में मक्षन में यह किसके लिए है यह आपके दूसरा आप अभी बढ़ चटके स्मिती रानी जी की बात और इनके स्टेटमन दिखा रहे थे अभी सुदान्चु जी भी महंगाई की चर्चा कर रहे हैं माना जा सकता है कि हम आम की बात कर रहे हैं आप इमली की बात कर रहे हैं मुझे लगता है आप लोगों को शाद इल में चाच में लसी में गेहू में मखान में मखान तो आप भी समझते होंगे न सुधानशु जी बिहार और उत्तर प्रदेश में बहुत होता है गेहू में मूडी में जो चावल का सबसे हलका मूडी जो बहुत गरीब लोग नाश्ते में और शाम के नाश्ते में भी बर्गर बढ़िया पैकिंग में नहीं आता है। चरचा से डर रहे हैं। आप हमेशा से राहूल गांदी के नाम पे, नफरत के नाम पे, आतंग के नाम पे, अमेठी और वायनाट के नाम पर सिर्फ चर्चा को भटकाना चाहते हैं. मैं तो क्या रही हूँ, श्मिती रानी जी को आएं, हमारी बहन है, आप प्लीज आईए, और आईए मिलकर गैस सिलंडर के साथ, हम सचाई से अगर आप गरीब के साथ हैं, सत्ता के साथ नहीं हैं, आपको सत्ता का सुख इतना भागया, इतना भागया, कि 410 से, आज पौने 1100 गैस सिलंडर हो गया, तो आप गैस सिलंडर की बात ना करके किसकी बात कर रहे हैं, राहूल गांदी की, तो किनके सपने में कौन आके डरा रहा है, और कौन डरा रहा है, और क्यों डरा रहा है, कि आपको महंगाई डरा रही है, और आप इसके प्रश्म से बचने के लिए उ उलजलूल बाते कर रहे हैं और सुधार्शू जी एक बात और क्या दूँ आप जैसे लोग तो अस्पताल में इलाज करा लेंगे अगर आप से नीचे वाला आपका कार करता जो पंचाथ का कार करता है अगर वो भी आपकी उलजलूल बाते सुनने लगा और बोलने लगा तो जब वो इलाज कराने जाएगा ना तो हजार से नीचे वालों को भी आपको जी एस्टी भारी मत्रा में देना है उसकी बात करिए